Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, हम महिलाओं के काम ऐसे होते हैं जो निपटने का नाम ही नहीं लेते, क्योंकि मौसम के अनुसार काम भी बढ़ जाते हैं। तो आज मैं कुछ ऐसे टिप्स लेके आई हूँ जिससे क्या है कि आप अपने कामों को आसान कर सकते हैं और बढ़ और बढ़ रहे खर्चे को भी कम कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हमारा पहला यूज़फुल टिप्स आएँगे। तो करना क्या है, आपको लेने हैं पुराने सॉक्स। तो हमारे पास देखिए बहुत से ऐसे सॉक्स होते हैं जो फट जाते हैं या फिर एक खो जाता है, एक पड़ा होता है। तो इस तरह के दो आपको सॉक्स ले लेने हैं और दोनों साइड में आपको पहनाना है। पहनाने के लिए देखिए हमें रबड़ बैंड की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि ये सॉक्स निकल जाता है। तो इसलिए हम चिमटे में देखिए दो रबड़ लगाएँगे और अच्छे से इसको सेट कर लेंगे। तो चलिए अब हम इसका यूज़ कैसे करेंगे। तो देखिए घर की तो सफाई हम कर लेते हैं, घर में पड़ा हुआ जो सामान होता है, खिड़कियाँ, दरवाज़ा जो भी होते हैं उनको साफ़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है क्योंकि हाथ नहीं पहुँचता है और इतने पतले पतले होते हैं कि हमें इस तरह की जुगाड़ की ज़रूरत ही पड़ जाती। तो अगर आपको ये छोटा सा जुगाड़ू आइडिया पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। को यहाँ मैंने लिए हैं मटर के छिलके। अभी देखिए मटर का बहुत ज़्यादा सीजन चल रहा है और हम बहुत मात्रा में मटर लेके आते हैं। तो इनके जो छिलके होते हैं ये भी बहुत काम के हैं। फ्रेंड्स, हम क्या करेंगे, इस मटर के छिलके को डाल देंगे मिक्सी जार में। तो जितने भी मेरे पास छिलके हैं वो सारे देखिए मैंने मिक्सी जार में डाल दिया है। अब हम इसको कर लेंगे ग्राइंड। तो चलिए मैं इसको ग्राइंड कर चुकी हूँ। करने के बाद देखिए इसका हम यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो आप क्या कीजिए, ये जो हमने ग्राइंड किया है इसको देखिए आप पौधों में डाल सकते हो। और जब भी आप नया पौधा लगाते हो, छोटा पौधा, तो उसके जो खाद होती है, मिट्टी होती है, उसमें भी आप ये डाल लीजिए। फ्रेंड्स, आप यकीन नहीं करोगे कि पौधे की जो ग्रोथ है वो इतनी बढ़ती है और जो हम नया पौधा लगाते हैं उनके लिए भी बहुत बेस्ट उपाय है। और फ्रेंड्स, मटर के छिलके से देखिए खाद भी बनती है। जो नए पौधे के लिए मिट्टी होती है एकदम हल्की, तो ये हल्की बनाती है मटर के छिलके। तो फ्रेंड्स, आप जब भी नया पौधा लगाए तो आप इस तरह से ग्रेट करके इसको सुखा लीजिए और सूखे हुए को जब आप मिट्टी में बोओगे तो बहुत बढ़िया से ये पौधे लग जाएंगे। और अब देखिए इसके साथ हमारा काम ये भी हो जाता है कि जो हमने मिक्सी जार में छिलके ग्राइंड किए थे वो आप देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से देखिए चमक चुका है। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। यहाँ देखिए मैंने लिया है वाइपर और मेरे पास देखिए ये पुराना वाइपर है और पुराना वाइपर जब ये पतला पड़ जाता है, इसकी जो फोम होती है वो पतली पड़ जाती है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम होती है पानी वाइपर करने में। तो फ्रेंड्स, हम क्या करते हैं, इस पुराने वाइपर को रख देते हैं और नया खरीद लेते हैं। तो बहुत से हमारे पैसे भी वेस्ट होते हैं।
तो आज हम इसी पुराने वाइपर का ही यूज़ करेंगे और इसी को नया बनाएँगे। तो करना क्या है, इसके लिए आपको लेना है कोई भी वेस्ट कपड़ा, जैसे कि हम पोचा लगाते हैं तो आप पोचा भी ले सकते हो या फिर बच्चों का पुराना टी शर्ट भी ले सकते हो। तो यहाँ मैंने पोचा बनाया है कंबल का। तो देखिए जो कंबल होती है, धुस्सा भी हम बोलते हैं, तो वो जब हम सर्दी में ओढ़ने में यूज़ करते हैं, लेकिन ज़्यादा दिन तक यूज़ करने से पतला पड़ जाता है, वो काम नहीं कर पाता। तो इस तरह का जो पतला पड़ा हुआ आप धुस्सा रखते हो उसको आप कट करके और उससे पोचा बना सकते हो। फ्रेंड्स, आप यकीन करोगे जो रेडीमेड हम पोचा लेके आते हैं उससे कहीं ज़्यादा ये बहुत बढ़िया काम करता है। अब देखिए मैंने वाइपर में अच्छे से इसको सेट कर लिया है, जैसे कि वीडियो में आपको करना है। अब देखिए करना क्या है, दो हमें लेना है क्लॉथ पिन, ताकि क्या है ये जो कपड़ा हमने लगाया है वो निकले ना। और देखिए सर्दियों में ये काम बहुत ज़्यादा आने वाला है। अगर किसी की कमर दर्द होती है, जो बुज़ुर्ग होते हैं उनको भी कभी-कभार देखिए पोचा लगाना पड़ता है, तो उनके लिए भी ये टिप बहुत ही यूज़फुल है। जेंट्स जो रहते हैं अलग, तो उनको भी देखिए पोचा लगाना पड़ता है, तो उनके लिए भी ये टिप बहुत यूज़फुल है। और फ्रेंड्स ये वाला तरीका मैंने पहले भी वीडियो में बताया है, किसी ने नहीं देखा है तो इसलिए मैंने आज इस वीडियो में फिर से बताया है। आप यहाँ देखिए मैंने लिया है एक प्लेट में लहसुन का छिलका और थोड़ा सा मैं इसमें डाल लेती हूँ प्याज का छिलका भी। फ्रेंड्स ये जो तरीका है ये आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा, तो इसलिए बिल्कुल भी इसको स्किप ना करें। अगर आप थोड़ा सा भी स्किप कर दोगे तो आपको वो रिजल्ट नहीं मिलेगा जो आप चाहते हैं, क्योंकि इससे आपकी सारी जो मुश्किल है, रोज़ रोज़ की परेशानी है, वो ख़त्म हो जाएगी। तो आपको सबसे पहले जला लेनी है गैस, उसके ऊपर रख देना है तवा और जो भी हमने प्याज और लहसुन के छिलके रखे हैं उनको डालेंगे तवे के ऊपर। और अब हम देखिए आधा चम्मच लेंगे चाय पत्ती, तो इसमें हमें डाल देना है। अब हम इसमें डालेंगे पानी और देखिए एक कप के हिसाब से हमें इसमें पानी डाल देना है। अब देखिए अच्छे से इसको गर्म करेंगे ताकि जो भी इसका कस है वो सारा पानी में आ जाए। हमने चाय पत्ती डाला है, लहसुन और ये जो प्याज के छिलके डाले हैं उनका सारा कलर आ जाना चाहिए पानी में। आप देख सकते हो देखिए आ चुका है। अब हम कोई भी एक कटोरी लेंगे और सारा पानी उसमें छान लेंगे। छानने के बाद देखिए इसको हम थोड़ा ठंडा होने देंगे। इसका हम यूज़ कैसे करेंगे, तो देखिए होता क्या है, चाहे हम किचन सिंक को कितना भी साफ़ क्यों ना रखें, लेकिन गंदगी की वजह से इसकी पाइप में छिपे रहते हैं छोटे-छोटे कीड़े। तो वो कीड़े क्या है कि रात भर में पूरे हमारे किचन में घूमते रहते हैं, जिसकी वजह से होने लगती है बीमारियाँ। तो ये हमने जो बनाया है इसको हम डाल देंगे सिंक में। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही बढ़िया तरीका है, इस तरह से पाइपलाइन पूरी साफ हो जाती है और जो भी गंदगी है वो सारी निकल जाती है। यहाँ आप देख सकते हो पर्स में देखिए सिलेंडर का जंग लग चुका है और इसको साफ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। अगर ना करें तो पर्स पूरा गंदा लगता है।
तो आप क्या कीजिए, ले लीजिए आलू, और आलू में क्या होता है, कड़वापन। तो इस तरह की जो सफाई होती है वो बहुत ही बढ़िया साफ कर देती है। अब हम थोड़ा सा लेंगे वॉशिंग पाउडर। अब देखिए थोड़ा हम इसके ऊपर भी डाल देंगे। अब हमें क्या करना है, जो हमने आलू लिया है कट करके उसको देखिए आप ये जंग लगा हुआ है वहाँ पे रफ कीजिए। थोड़ी देर में देखोगे कि जो भी जंग है वो सारा हट जाता है, चाहे कितना भी जिद्दी क्यों ना हो, लेकिन आलू का जो छिलका होता है उसमें होता है कड़वापन और सफाई करने का एक अलग ही उसका गुण। तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे जितना भी काट लगा हुआ था वो सारा देखिए निकल चुका है। तो इस तरह से आप क्या है कि सिलेंडर के जंग को साफ कर सकते हो। तो यहाँ देखिए हमारे पास जो होते हैं इस तरह के पार्सल वाले पैकेट, तो हम जब भी कोई सामान ऑर्डर करते हैं तो इस तरह के पैकेट हमारे पास पड़े होते हैं और खाली होने पर हम क्या करते हैं, फेंक देते हैं। तो इन्हीं का हम बहुत बढ़िया आज यूज़ करने वाले हैं। तो देखिए पहले हमें इसको फोल्ड करना है। तो यहाँ देखिए मैंने इसको फोल्ड कर लिया है, थोड़ा सा नीचे से ऐसे ही छोड़ा है। अब देखिए हमें इसको हाथ डाल के अंदर और कुछ इस तरह से इसको स्पेस में बना लेना है। जब आप हाथ अंदर रखोगे तभी ये अच्छे से सेट होगा। अब देखिए जो ये एक्स्ट्रा पार्ट है इसको हम अंदर की तरफ टक कर देंगे कुछ इस तरह से, और सेम हम दूसरी साइड को भी इसी तरह से प्रेस करके और कोने को अंदर की तरफ टक कर देंगे। अब देखिए ये बहुत बढ़िया तरीके से ये सेट हो चुका है। अब आप चाहे तो इसको मजबूत करने के लिए साइडों में आप कड़क वाले जो कार्डबोर्ड होते हैं वो लगा सकते हैं, ताकि क्या है ये मजबूत हो जाए। अब देखिए मेरे पास और भी इस तरह की खाली पैकेट है तो मैं उनका भी इसी तरह से बना लेती हूँ। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बता दें कि वीडियो कैसी लग रही है। तो अब देखिए आपको क्या करना है कि दूसरे पैकेट को भी सेम आपको ऐसे ही रखना है। ये थोड़ा बड़ा पैकेट है तो इसका जो है ये बड़ा बन जाएगा। अब हमें नीचे का कॉर्नर देखिए थोड़ा ज़्यादा बड़ा रखा है ताकि क्या है स्पेस इसका बड़ा हो। तो जितना भी आपको स्पेस रखना है वो आप देखिए नीचे से जब कॉर्नर रखोगे तभी आपको पता चलेगा। तो ये देखिए हमने इसको फोल्ड किया था तो नीचे से थोड़ा ज़्यादा रख लिया है। तो अब आप देख सकते हो ये कितना बढ़िया बन चुका है कुछ इस तरह से। और अब हम क्या करेंगे कि हमारे पास जो को कार्डबोर्ड होते हैं हार्ड वाले, वो आप दोनों साइड में लगा के अच्छे से इसको सेट कर सकते हो। तो मेरे पास देखिए ये शादी के कार्ड है, तो इसको मैं देखिए थोड़ा कट करके और नीचे की साइड में इसको लगा लूँगी। तो कुछ इस तरह से हमने ये डाल दिया है। सेम हम दूसरी पैकेट को भी डाल देंगे। अब देखिए हम इसका यूज़ कैसे करेंगे। तो जो भी छोटे-छोटे कपड़े होते हैं बच्चों के, टी शर्ट, वो आप इस तरह से रख सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया तरीका है। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगली ऐसी वीडियो लेके। Bye bye, take care, thank you for watching.